हलो एब्रिवन वेलकम तो स्केमगाई यूट्यूब चैनल तोड़े वे गूंग तो लार्न अबाउट क्रेटिंग कस्टोमाइज दोस्तों प्रिस्क्रिप्शन दिया जाता है वो पहले से कुछ इंपोर्टेंट टेक्स्ट लगा हुआ है लेकिन आज हम बनाएंगे जिसमें हमारा इंपोर्टेंट टेक्स्ट हम अटोमेटिकली एड करके रख देंगे और क्लिक करेंगे और नया कपी एड करेंगे ठीक है उसमें ना तो डेट चेंज करने की ज़लूरत है उसमें टाइटिल का प्लेसोलडर टेक्स्ट रहेगा कर्सर से आप देख सकते हैं और उसके नीचे में आपका कंपनी का अड्रेस कंपनी का फोन नंबर कंपनी का इमेल रहेगा ठीक है हमने इसको तोड़ा जूम कर दिया आपको देखने के लिए 100% जूम किया देखो उसमें स्टेम गाइड यह आपका हेडिंग रह गया हम टेम्पलेट से आपका होगा लेकिन देख लेकिन आत्मेटैक्ले चेंज हो जाएगा तो आप 30 को करते आएं में तो उहां पर देख यह आपको बता धो यह थोड़ा टेक्स हमने डिजाइन किया आप पर दिजाइन का सकते है थीक है वो टेक्स को तोड़ा आप टेक्स सि आउटलाइन दिया आप कैसे देख रहे हैं यह टेक्स नॉर्मल है यह टेक्स टाइब करने के बाद वाला जो है यह लाइन है उसमें उसको हम सिंप्ली होहां से सिलेक्ट किया वहाँ पर जाकर हम नौ बोडर करते हैं तो उहाँ पर नौ बोडर हो जाएगा नो बोर्डर कोई नहीं है तो जब आपका वाओ टेर्सल्ट के लास्ट में होगा तो आपको इसमें जाना है जाके बोटम बोडर कर देना है डीजाइन आ चैंज कर सकते हैं अभी तक हो यह जो टाइटल टेक्स है क्योंक्किए हमारे हर डखुमेंड का चेट्मिकेशन नीचे phone number company का email रहता है तो यह title को हम कहां से add करेंगे for example मैं आपको दिखाने के लिए आप nature रखो इस जगा पर उसमें click करना और insert में अपने cursor को particular position पर रखना जहाँ पर प्लेस होल्डर text insert करना चाहते है इसको बद आप insert पर जाना जाके यह quick parts है quick parts से आपको document properties में जाना है उसमें by default कुछ दिया हुआ है जैसे subject, title आप for example मैं title क्लिक करता हूँ तो automatic आ जाएगा आप उसको format करना चाहते है तो style में जाके किसी भी format देसे ठीक है तो आपको समझ में आया तो उसके format चेंज करते हैं में document है भी लिखेंगे में document आपका बार-बार चेंज हो सकता है लेकिन आपका यह heading title और subject line से बराबर रहेगा और उसमें date भी खाले date चेंज होगा लेकिन placeholder text बराबर रहेगा अब जब हम date insight करेंगे मैं नीचे एक बड़ date को insight करके दिखा देता है उसमें insight menu में जाओ यह आपके date and time है उसमें एक चीज़ दियान रहना जो बहुत जरूरी है आप date and time पे क्लिक करो यह date and time का available format है अगर आपको यह वाला जो format है selected उसको select करना है रखना है तो आप रखो otherwise आप Friday 7th October 2022 या 7th October 2022 या 071020 जो है किसी भी एक format या तो हम जो नॉर्मेली लिखते है 710 या लिख सकते हो हा या तो खाली month add करना है तो October 2022 लेख सकते हो time भी साथ में रखना है तो आप time भी रख सकते हो और उसके बाद एक चीज़ याद रखना है हमने तो यह वाला select किया है कि right side में देखो update automatically उसको आप off करो दो तो क्या होगा अगर किस तरीक को आप यह document create करोगे template से एक नया document create करोगे तो आपको किस तरीक नहीं हैगा आज का data हैगा तो उसमें आप update automatic करना है करना है तो करना है यह होगे आपका basic format similarly उसमें footer में जाके हमने documents quick parts से documents properties में जागे company का address यहाँ से select या company address company phone number company में ठीक है तो आप हम उसको save करते हैं यह middle वाला text को हम delete कर देते हैं यह हमें नहीं चाहिए अब जब हम फाइल में save as करेंगे तो यह layout आएगा उस layout में हमें location select करना है by default वो document folder में आ रहा है लेकिन जब हम particular जगह पर document को save करना है चाहते है तो हमें चेंज करना होगा होगा तो मैंने stamp guide नाम दिया उसका file name stamp guide template EMP that is 01 यह नाम देना है मिझे save as type में हम click करेंगे click करने के बाद बहुत सारे options आएगा उन में से हमें word template में click करना है जब हम word template में click करेंगे तो हमारा यह जो document है उसका location automatically document folder में जाएगा चीट है word template को select करना है और उसको save कर देना है बस यह save हो गया इसा template यह तेको stamp guide template 01 अब एक वाद याद रखो जब हम नया document create करते है तो document 1 के नाम पे आता है तो मैंने एक नया document किया तो इसमें document 4 हो रहा है तो मैं जब एक template से create करूँगा तो file new में जाके existing template हमें याद रखना है कि new from existing में click करना है फिर हमें select करना है document folder तूंकि हमने document में किया था stamp guide template के देखा हूं अगर scroll करके नीचे जाएंगे तो आपको मिलेगा stamp guide template 0.1 उसको select करने के बाद यह file name यह आएगा और उसमें देखो नीचे create new आएगा हम create new पे click करेंगे तो नया document आया आप देखो document 5 by default आया ठीक है तो यह template का benefit है कि आपको जो आपका परवन आप एडिट बार-बार करने की ज़रूरत नहीं है आप title बे click करो click करके लिखो for example invitation अब उसको अगर style change करना चाहते हो जितना भी formatting करना चाहते हो आप कर सकते हो subject invitation दे दिया subject special guest special guest हो गया हमारा document automatically placeholder हो complete हो गया हम उसमें format change कर सकते है में में जाके आप उसमें अपना main content निचे जाके अपना company का address दे दो ABC plaza company phone number को लिख दो 02-345678 email address हो गया हमारा काम अब उसको आकर आप formatting करना चाहते हो तो इस side में रख तो उसको तोड़ा बीच में रख तो और वहां से आप फिर से inside पर जाके shapes में जाके इसे एक ruler लेना लेकर उसको ऐसे कर देना ठीक है फिर उसके बाद आप उसका डिजाइन चेंज करते हैं तो आई हूँ मैं सवाड में template कैसे create करते हैं वह समझ में आ गया और template में placeholder text कैसे add करते हैं वह भी समझ में आ गया करते हैं